ऊपरी Shimla में स्कैब बीमारी के दस्तक देने से सेब बागवानों की नींद हराम हो चुकी है। एक ओर जहाँ बागवान वैश्विक महामारी कोरोना के प्रभाव के कारण लेबर और सेब की फ़सल को समय पर बाज़ार में पहुँचाने की चिंता में डूबे हैं, वहीं दूसरी ओर अब स्कैब बीमारी ने सेब बागवानों की चिंता और बढ़ा दी है। बागवान इस बीमारी पर काबू पाने की कोशिश में जुट गए हैं ताकि सेब की फ़सल के सही दाम मिल सके। स्कैब एक खतरनाक बीमारी है। उन्नीस सौ चौरासी में ये बीमारी सेब में फैली थी और उस दौरान इस बीमारी ने सेब की फ़सल को काफ़ी नुकसान पहुँचाया था। ये बीमारी पत्तों के साथ साथ फलों को भी बुरी तरह से नुकसान पहुँचा देती है। उन्नीस सौ चौरासी के बाद फिर से स्कैब रोग ने पूरी ताकत के साथ सेब पर आक्रमण कर दिया है, जिस वजह से बागवानों की नींद हराम हो गई है। वैसे तो स्कैब बीमारी हर साल थोड़ी थोड़ी नमी वाली जगहों पर ही नज़र आती है। इस बार स्कैब बीमारी के लिए अनुकूल मौसम होने की वजह से ये काफ़ी तादाद में फैल रही है। स्कैब हर क्षेत्र में देखने को मिल रहा है। बागवानी विभाग भी इसके लिए सतर्क हो गया है। बागवानी विभाग ने किसानों और बागवानों को समयबद्ध तरीके से छिड़काव करने की सलाह दी है। विभाग का कहना है कि स्कैब बीमारी को अगर समय पर नहीं रोका गया तो इस बीमारी से काफ़ी नुकसान हो सकता है। रोहड़ू के बागवानों का कहना है कि उन्नीस सौ चौरासी के बाद स्कैब बीमारी ने क्षेत्र में पूरी ताकत के साथ हमला किया है। उन्होंने विभाग से अपील की कि इसकी रोकथाम के लिए उचित कदम उठाए जाएँ।
स्कैप ने उन्नीस सौ चौरासी के बाद फिर से दस्तक दी है, जिससे कि लोगों को डर बैठ गया है कि भाई ये सेब की जो फसल है ये बर्बाद ना हो। तो डॉक्टर आए थे, उन्होंने भी इसके बारे में रिसर्च किया, कुछ दवाइयाँ बताई है जैसे डायथेनियम पंताली, मैनकोजेब और बेबिस्टिन वगैरह, इसकी लोग स्प्रे कर रहे हैं। लोगों को खतरा है कि भाई अगर ये स्कैप इस तरह से फैलती रहेगी तो लोगों को इसका नुकसान उठाना पड़ेगा और लोग चाहते हैं कि इसका प्रावधान जल्दी से जल्दी सरकार की तरफ से किया जाए।
सरकार से आपकी
सरकार समय समय पर इसका निगरानी करे कि भाई इस ताकि ये ज़्यादा से एरिया में को ज़्यादा एरिया में ना फैले, ताकि लोगों को इसका नुकसान ना उठाना पड़े और लोगों को फ़ायदा हो जाए, जल्दी से जल्दी ये कंट्रोल हो जाए।
में तो आ भी गई है इस टाइम। कई जगह जो सुनने में आया कि है ये प्रकोप इसका बढ़ रहा है।
तो आप क्या मानते हैं इससे काफ़ी नुकसान होता है सेब को?
नुकसान तो आपसे पंद्रह साल पहले और आपने खुद भी देखा होगा इससे क्या क्या ये होता है। नुकसान तो काफ़ी है इससे, तो जो साल भर की इनकम है ज़मींदारों को इसी पर तो डिपेंड है हमारा ये सारा ये। अभी तक तो कुछ नहीं, वैसे साधना चाहिए हर एक जगह इसके कैंप को लगाना चाहिए, जागृति लानी चाहिए आदमी जिसमें तो इसको समझे कि नहीं ये क्या चीज़ है।
पूर्व उद्यान अधिकारी व बागवानी विशेषज्ञ डॉक्टर अगरदास ने कहा कि बागवान विभाग द्वारा बताई गई दवाइयों का छिड़काव करें और जल्दबाजी में कोई गलत छिड़काव ना करें।
तो सेब पर आने वाली इस बीमारी का वैसे तो इतिहास बहुत पुराना है, तो पिछले कई सालों से ये इसका जो आक्रमण है वो कम रहा। कुछ चुनिंदा क्षेत्रों में स्कैब जो है सेब पर देखा गया था। इस वर्ष कोई भी बगीचा इससे अछूता नहीं है। किसी में कम प्रकोप है, किसी में बहुत ज़्यादा प्रकोप है। और हमें अब एहतियात बरतना पड़ेगा कि आने वाले जो आने वाला जो सेब सीज़न है, इसमें जो है इसका इस बीमारी का नियंत्रण पर्याप्त रूप से रहे। तो इसके लिए बागवान भाइयों को बगीचे की सैनिटेशन पे ध्यान देना पड़ेगा और समय समय पर फफूंदनाशक दवाइयों का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो अमूमन ये देखा गया है कि बागवान अवैज्ञानिक तरीके से छिड़काव कर रहे हैं और जो इस क्षेत्र में महारत हासिल नहीं है उनसे सलाह लेकर जो है वो आ, किसी भी प्रकार की फफूंदनाशक का स्प्रे करते हैं, उससे फ़ायदा कुछ नहीं हो रहा है। ये ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत महंगे महंगे जो फफूंदनाशक है इस पे इस्तेमाल करें। आपके जो बेसिक जो फफूंदनाशक है जैसे कार्बन और मैंकोजेब है जो अभी मार्केट में उपलब्ध है, जिनेब और हेक्साकोनाजोल हैं, डोडीन है और काफ़ी हद तक नटीवो का भी इसमें जो है वो अच्छा असर देखा गया है।
City Channel के लिए रोहड़ू से प्रदीप राही की रिपोर्ट।